आपने एक बात वीडियो में हर बार बताई है कि कैमरा जस्टिफाई नहीं करता। आप इधर आके समझ में आया कि सच में कैमरा जस्टिफाई नहीं करता, वो साउंड, वो बा, बाकी के और कुछ दो चार चीज़ें हैं, हमने बोला भी नहीं था, आपने खुद लगा के दी। छोटी चीज़ है, बहुत बड़ी इम्पैक्ट करती है। लेकिन।
आज प्राउडली फिर से आप लोगों के सामने प्रेजेंट करना चाहते हैं क्रेटा इन नाइट एडिशन। दोस्तों ये है हमारी night edition in guess the model जिससे हमने शुरुआत की थी दोस्तों। और आज जो ये ब्लैक ब्यूटी मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट करने वाला हूं ना, दिस इज नेक्स्ट लेवल. हर काली क्रेटा इसी तरीके से अपग्रेड होगी। Front profile of the car से मैं स्टार्ट करना चाहूंगा दोस्तों। एक ट्रियो हेडलाइट्स की आन बान शान तो देखिए, इसकी डीआरएल्स तो देखिए, इसकी road presence, this is next level. जब तो कंपनी टॉप वेरिएंट में देती है। ये कार के अंदर हमने नाइट एडिशन की ग्रिल इंस्टॉल की हुई है। नाइट एडिशन की ग्रिल की एक खास बात आती है, जो हुंडई का लोगो आता है वो डार्क क्रोमियम में आता है दोस्तों, विथ द रेड एलिमेंट्स के साथ है। एंड यस, स्किड प्लेट्स भी हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल की हुई है। एक ग्रिल, स्किड प्लेट और ट्रियो हेडलाइट के साथ एक लुक, एक स्टैंड आउट, एक नेक्स्ट लेवल आता है दोस्तों। तीन चीजें, ग्रिल, स्किड प्लेट और डीआरएल के साथ इसका रोड प्रेजेंस आप चेकआउट कर सकते हैं। अब आएंगे side profile of the car. Guess the model, model बोल दिया तो 17 इंच के diamond cut alloy wheel install होंगे। लेकिन दोस्तों साइड प्रोफाइल कंप्लीट कब होता है? दो चीजों से। सबसे पहली बात, जो साइड की स्किड प्लेट्स हम इंस्टॉल करते हैं, जो हाई ग्लॉस ब्लैक कलर की नाइट एडिशन की आती है, इसके बगैर साइड प्रोफाइल इनकम्प्लीट है दोस्तों। साइड स्किड प्लेट बहुत बड़ा मेजर रोल प्ले करती है। एंड प्लस जो नाइट एडिशन के पैनल्स हैं वो भी हमने रिप्लेस किए हैं, इसमें सिल्वर कलर के पैनल्स ही लग के आते थे दोस्तों। नो क्रोम, एक भी क्रोम एलिमेंट हमने ऐड ही नहीं किया है। फ्रंट बैक साइड से आप चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन एक चीज पे आपकी नजर गई क्या नहीं दोस्तों, हमने एडवेंचर के वेंट्स भी ये कार के अंदर इंस्टॉल किए हुए हैं। और एडवेंचर की वेंट्स की एक खास बात आती है, इसका ये जो डार्क क्रोमियम में आते हैं दोस्तों, जो इसका हुंडई का जो लोगो आता है वो एग्जैक्टली सेम टू सेम के साथ आपको आता है दोस्तों। एक साइड प्रोफाइल से आप चेकआउट कर सकते हैं, हेडलाइट, साइड प्रोफाइल, साइड की skid plates, alloy wheel, this is next level. ये है हमारी black beauty. Rear profile of the car में आना चाहेंगे दोस्तों, अगर हमने हेडलाइट रिप्लेस की है तो हम टेल लाइट्स भी रिप्लेस करेंगे। इसके पार्किंग मोड्स ब्राइटर और ब्रॉडर आते हैं। जेन्युइन शार्क फिन एंटीना भी हमने इंस्टॉल किया हुआ है। और आन बान शान रियर की जो स्किड प्लेट्स आती है वो भी हमने इंस्टॉल की है, जो हाई ग्लॉस ब्लैक कलर की आती है।
बहुत ही अल्टीमेट है दोस्तों। स्किड प्लेट मतलब जेन्युइन, इसकी कुछ बात ही कुछ और है। Interior profile of the car में, ये कार में जो शैंपेन गोल्ड कलर की चारों डोर की लेदर रैपिंग हमने की हुई है। एक एक हमारी डोर की लेदर रैपिंग वर्क आप चेकआउट कर सकते हैं। और ख़ास करके हमने जो सीट कवर इंस्टॉल किए हैं रियर पैसेंजर के लिए, वो भी आप देख सकते हैं। ये कार में रियर का जो चार्जिंग पोर्ट भी नहीं लग के आता है, वो भी हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल किया हुआ है। दोस्तों ये भी खास करके मुझे वक्त लगा समझाने के लिए, लेकिन अभी कस्टमर समझ गए हैं। पाँच साल गाड़ी वापरनी है तो ट्रिम चेंज होंगे, ट्रिम कटिंग नहीं होंगे। वन टच स्विचेस के साथ हमने इंस्टॉल किया है और हमने ट्रिम चेंज की हुई है, कटिंग नहीं की है। इनर हैंडल्स भी हमने रिप्लेस किए हुए हैं और हमारी डोर की लेदर की रैपिंग भी आप चेकआउट कर सकते हैं। फ्रंट सीट में हमारी सीट कवर की फिट एंड फिनिशिंग आप देख सकते हैं। सुप्रीमो एडिशन के सीट कवर इंस्टॉल किए हैं एक एक बकेटिंग के साथ। स्टीयरिंग का लेदर रैप किया है, स्टीयरिंग ऑडियो लगाया है, क्रूज कंट्रोल हमने इंस्टॉल किया हुआ है। एंड यस दोस्तों, प्लेयर लगेगा तो मॉन्टेगो बे आज की तारीख के अंदर। अब आएंगे म्यूजिक में। वंस अगेन जो प्लेयर हमने इंस्टॉल किया है Montego Bay 990, Apple CarPlay wireless, Android Auto wireless and high volts के साथ है। फोर जी बी रैम है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर के साथ है दोस्तों। This is ultimate. Sony E S series के कंपोनेंट एंड कोएक्शल्स हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल किए हैं और प्रीमियम डैम्पिंग की हुई है दोस्तों। ना एम्पलीफायर लगाया है ना ही हूफर लगाया है, लेकिन ये कॉम्बिनेशन 100% सक्सेस हो चुका है। एंड यस, रियर में नाइट एडिशन का लोगो भी हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल किया हुआ है। ओनर ऑफ द कार हमारे साथ हैं, उनका भी रिव्यू लेना चाहेंगे। और ये वीडियो के साथ मैंने दो गुजरात के वीडियो भी, अ, शूट किए हुए हैं, जिसमें हमने पूरी क्रेटॉन बनाई हुई है और एक रॉ गाड़ी है उसे भी हमने गैस द मॉडल बनाया है। मैं वो भी कंपैरिजन का डालूंगा। ओनर ऑफ द कार हमारे साथ है। ये कार हमारी महाराष्ट्र पुणे से आई हुई है। इनका कैसा रहा एक्सपीरियंस नाइट एडिशन में अपग्रेड करने के लिए, और ये जो है क्रेटा, इनकी चौथी क्रेटा है हमारे पास अपग्रेड करने के लिए। साहेब कशी वाटली साहेब?
कार तर एक नंबर झाली. मी स प्रश्न विचारत गेलो, सर मला उत्तरं देत गेले. म्हणजे म्हणजे प्रश्नांचं उत्तर तन्वीर सर. म्हणजे क्रेटा ही आपण ही ही मॉडेल घेतली होती, आपण तिला नाईट एडिशनमध्ये केली. कोणीच म्हणू शकणार नाही त्यांचं परफेक्शन कामातलं एक नंबर आहे. त्यांचं क कस्टमरला हँडल करायची सर्विस पण खूप छान आहे.
Thank you Saheb, thank you. Chetan
एकदम ब्लैक ब्यूटी।
यस <laughs>
आपने जैसे बोला वैसे ही है। आपने कुछ ताम झाम करने की कुछ कुछ बोलना ही नहीं, सिंपल सी चीज़ें आपने बताई, वैसे ही हुआ, एकदम बढ़िया।
सर जितना सजेशन देता हूँ ना, गाड़ी अल्टीमेट ही दिखती है। साहेब कशी वाटली?
कारकडं बघून वाटत नाही आहे की बेस्ट मॉडेल आहे. रस्त्यावर तर अजूनच छान दिसते.
एक नंबर साहब thank you so much. इसके साथ मैं अपने गुजरात का वीडियो भी मर्ज करने वाला हूँ। लेकिन दोस्तों विद द एडवेंचर के वेंट्स के साथ बहुत प्यारी लग रही है, लेकिन side skid plate, side panel, ये रियल में बोल सकता हूँ ब्लैक ब्यूटी है। ब्लैक ब्यूटी इसी को बोलते हैं, कोई क्रोम एलिमेंट्स हमने ऐड ही नहीं किए हैं। तो ये वीडियो, ये कॉन्सेप्ट आपको किस तरीके से लगा है कमेंट ज़रूर करना। जाते आते दो वर्ड फिर से बोलना चाहेंगे।
Thank you sir.
Thank you sir, thank you so much. ये जो आप हमारी नाइट एडिशन ब्लैक ब्यूटी देख रहे हैं ना दोस्तों, हम शूट कर रहे हैं, लेकिन ये लाइव जब देखते हैं ना सामने, ये फ़र्क है। जैसे म्यूजिक मोंटेगो बे वगैरह, each and everything is excellent. और thank you all over India से जो प्यार सपोर्ट हर कार के लिए आपने दिया हुआ है। Thank you. ये कार आई है गुजरात कच्छ से और ये कार आई है राजकोट से, गुजरात से दोस्तों। आज फिर से आप लोगों को डिफरेंस बताना चाहूँगा कि हमारी क्रेटॉन क्यों सुपीरियर है, क्रेटॉन में क्यों इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। दोनों भी ई वेरिएंट कार है दोस्तों। ये कार के अंदर हमने ट्रियो हेडलाइट्स इंस्टॉल की है, नाइट एडिशन की ग्रिल इंस्टॉल की है, नाइट एडिशन की स्किड प्लेट्स भी हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल की हुई है। लुक और एक स्टैंड आउट आप चेकआउट कर सकते हैं। ये सेम कार है, ना ही हमने हेडलाइट रिप्लेस की है, ना ही ग्रिल रिप्लेस की है, ना ही हमने स्किड प्लेट रिप्लेस की है। लुक, स्टैंड आउट, इन्वेस्टमेंट आप लोगों के सामने है। The side profile of the car में 18 इंचेस के एलॉय व्हील हमने ये कार के अंदर इंस्टॉल किए, उसमें 17 इंचेस के एलॉय व्हील इंस्टॉल किए और साइड के जो सिल्वर पैनल्स आते हैं उसे रिप्लेस करके नाइट एडिशन के हाई ग्लॉस ब्लैक कलर के हमने पैनल इंस्टॉल किए हैं। Rear profile of the car में अगर हम हेडलाइट रिप्लेस करेंगे तो हम टेल लाइट्स भी रिप्लेस करेंगे। टेल लाइट की भी एक खास बात आती है, इसके पार्किंग मोड्स ब्राइटर और ब्रॉडर आते हैं और ये थिनर आते हैं दोस्तों। और आन बान शान रियर की स्किड प्लेट, ये कार में स्किड प्लेट नहीं इंस्टॉल हुई है। और स्किड प्लेट का लुक तो देखिए दोस्तों, अगर ये स्किड प्लेट भी आप टॉप वेरिएंट लोगे तब जाके कंपनी देती है, हम तो ई को ही क्रेटॉन का धमाका मचा देते हैं। और ये दोनों भी कारण, ये दोनों भी कार का आने का कारण एक ही था, क्रेटॉन में तो अपग्रेड होना था दोस्तों, लेकिन मेन प्लेयर के लिए आए हैं। और बोथ द कार्स में हमने मोंटेगो बे 990 इंस्टॉल किया है विद द ES के कंपोनेंट के साथ दोस्तों। तो आज एक शॉर्ट वीडियो था मेरा कंपैरिजन का, खास करके आउटर प्रोफाइल में ही, कि क्यों हमारी क्रेटॉन में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। ये जेन्युइन शार्क फिन इंस्टॉल किया है और इनका तो एंटीना लग के ही नहीं आया था दोस्तों, अभी ये भी पूरी हम अपग्रेड करने ही वाले हैं। तो ये कंपैरिजन वीडियो आपको किस तरीके से लगा दोस्तों कमेंट ज़रूर करना। Drive safely and thank you friends once again.